हेलो गाइस, एक बार फिर स्वागत है आपका the Hindi screen में। तो आज हम बात करने जा रहे हैं एक और मूवी एक्सप्लेनेशन की, और आज हम बात करेंगे एक ऐसी मूवी की जो आपको रोमांचित कर देगी। तो ये मूवी the Last Warrior का सेकंड पार्ट है, जिसमें मूवी का फर्स्ट पार्ट में हुए इवेंट्स का कॉज बताया गया था। इस मजेदार स्टोरी को समझाने के लिए आपको उससे पहले इसके पहले पार्ट की एक्सप्लेनेशन समझनी होगी, जो आपको हमारे चैनल पर आसानी से मिल जाएगी। तो मूवी की शुरुआत में हमें कुछ सैनिकों को जंगल की तरफ जाते हुए दिखाया जाता है। उनके साथ इवान भी वहां मौजूद होता है, जो राजा का बेटा है और उसने बिल्कुल नए जमाने के कपड़े पहन रखे हैं। उसके फादर ने उसे जादू से फ्यूचर की दुनिया में भेज दिया था ताकि वो वहां सुरक्षित रह सके, लेकिन वो अभी अपने पास्ट में आ गया है और यहाँ पर उसकी मुलाकात उसके फादर से होती है। तभी हम देखते हैं कि वहां एक मॉन्स्टर आ जाता है जिसका शरीर ही नहीं होता है और सिर्फ फेस होता है। थोड़ी देर में वे लोग उस मॉन्स्टर फेस को पकड़ने में कामयाब हो जाते हैं, जहां पर फैनिस नाम का एक गार्ड उसके सिर को अपने थैले में भर लेता है और सभी दोबारा से अपने राज्य आ जाते हैं। उनके राज्य का नाम था व्हाइट सिटी। अब मूवी का सीन शिफ्ट होता है और कहानी अब व्हाइट सिटी की तरफ आगे बढ़ती है, जहां हम एक छोटी सी बच्ची को एक औरत की बास्केट से एक एप्पल चुराते हुए देखते हैं। एप्पल खाते वक्त उस छोटी बच्ची को अपने पास एक चमकता हुआ फूल दिखाई देता है। फिर वो उस चमकते हुए फूल की तरफ जाती है और उसे तोड़ने की कोशिश करती है, लेकिन उसके हाथ में कांटा लग जाता है। तभी वहां वही औरत आ जाती है जिसकी टोकरी से छोटी बच्ची ने एप्पल चुराया था। वो औरत उस बच्ची से उसके माँ बाप के बारे में पूछने लगती है और फिर वो औरत भी उस फूल को देखकर अट्रैक्ट हो जाती है और उसे तोड़ने की कोशिश करती है, लेकिन उसे भी कांटा लग जाता है। इसके बाद वो लड़की के साथ वापस चली जाती है। अब मूवी का सीन शिफ्ट होता है और हमें इवान को दिखाया जाता है जो अपने घर में है और उसके घर में मॉडर्न ज़माने की सभी चीज़ें हैं, जैसे लाइट बल्ब, वॉशिंग मशीन, सबको चलाने के लिए उसने एक जनरेटर भी रखा था और वो सब चीज़ अपने फ्यूचर से ही लेकर आता है। अब हम देखते हैं कि वलीसिया नाम की लड़की इवान से बात करने लगती है। उसी वक्त इवान का एक सैनिक उसके जनरेटर को शैतान समझकर तोड़ देता है। फिर हमें उस औरत को छोटी बच्ची के साथ दिखाया जाता है, जहां पर उसे बच्ची के बॉडी पर कुछ निशान बन रहे थे और ठीक वैसे ही निशान उस औरत की बॉडी पर भी बनना शुरू हो गए थे और ये सब फूल की वजह से हो रहा था। अगले सीन में इवान तलवार से एक बोतल बनाकर फ्यूचर की दुनिया में जाता है और सुपरमार्केट से जनरेटर खरीदता है और वापस से पास में आ जाता है। उधर वो औरत उस छोटी बच्ची को जादूगरनी के पास ले जाती है। वो जादूगरनी जो कि एक विच है, उसे बताती है कि इस लड़की पर एक शैतान का साया है। ये सुनकर वो औरत विच को बुरा भला कहकर वहां से चली जाती है। रात में फिर से वे दोनों लोग उसी जगह पर पहुंच जाते हैं जहां उन्हें वो चमकता हुआ फूल मिला था, लेकिन वहां जाने पर वो जादुई पेड़ उन्हें उन्हें बांध लेता है। अगली सुबह का सीन आता है जहां पर राजा ने कंपटीशन रखा था। वहां राज्य के सभी लोगों को अपनी ताकत का प्रदर्शन करना था। तभी फैनिस उस मॉन्स्टर सर को वहां पर लेकर आता है और काफी अच्छा परफॉर्मेंस देता है। फिर इवान को भी इस कंपटीशन में शामिल होने के लिए कहता है, पर इवान पहले फ्यूचर में जाने का ट्राई करता है, लेकिन उसके पिता की अब जादुई तलवार काम नहीं करती है क्योंकि उसका जादू खत्म हो गया है, क्योंकि इवान उसको डेली यूज करता था और फ्यूचर में जाया करता था।
इसलिए इवान को मजबूरन उस कंपटीशन में हिस्सा लेना ही पड़ता है। यहाँ पर वो काफी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा होता है, लेकिन तभी वहां पर दो चुड़ैल आ जाती हैं और राजा से वही जादुई तलवार मांगती हैं। फ्लैशबैक में जाने से पता चलता है कि वो चुड़ैल कोई और नहीं बल्कि वो औरत और छोटी बच्ची थी जिसे जादुई पेड़ ने चुड़ैल बना दिया था। फिर वरवरा नाम की चुड़ैल राजा के सैनिकों पर जादू करने लगती है, जिससे उनकी आंखें गायब होने लगती हैं और वो एक दूसरे से ही लड़ने लगते हैं। तभी वरवरा उस तलवार को छीन लेती है। इवान अपना मोबाइल फेंक कर मारता है और वरवरा के हाथों से वो तलवार गिर जाती है। तभी राजा उस तलवार को उठाकर लड़ने की कोशिश करता है, लेकिन उस तलवार का जादू खत्म होने की वजह से वो तलवार अब एक नॉर्मल तलवार बन गई थी। तभी राजा अपनी तलवार इवान को दे देता है और उसकी हिफाजत करने के लिए बोलता है, क्योंकि आज नहीं तो कल उस तलवार की शक्ति जरूर वापस आएगी। फिर इवान, फानिस, मॉन्स्टर फेस और विच सभी वहां से भागने लग जाते हैं। वलीसिया भी उनके साथ भाग रही होती है। फिर वरवरा और गेलिना नाम की दोनों चुड़ैलें और उनके गार्ड्स उन सभी के पीछे भागने लगते हैं। लेकिन जब वरवरा के गार्ड्स उनका पीछा करते हैं तो पाते हैं कि एक झोपड़ी पानी में तैर रही है। उन्हें लगता है कि झोपड़ी के अंदर ही सब लोग हैं, लेकिन उसे झोपड़ी के अंदर कोई नहीं है। फिर सभी लोग नदी के पास एक पेड़ के अंदर छुप जाते हैं। यहाँ इवान विच से पूछता है कि आखिर वो चुड़ैल कौन थी और उसे वो जादुई तलवार क्यों चाहिए, जिस पर वो बताती है कि हजार साल पहले एक नेक दिल जादूगर यहाँ रहता था जो किसी भी चीज़ को छूकर उसके अंदर जान डाल देता था। लेकिन जब उसे एक दिन एहसास होता है कि वो बूढ़ा हो रहा है तो अमर होने के लिए उसने उस ज़्यादा तलवार को बनाया जो इवान के पास थी। जादूगर तलवार में हीरा लगाकर अमर होने ही वाला था कि तब तक उसके चेले ने उस पर एक पत्थर गिरा दिया और उसे मार दिया। जादूगर अमर नहीं हो पाया और वहीं मिट्टी में दफन हो गया और उसके मन में नफरत भर गई, जिसके बाद वो एक शैतान बन गया और उसी शैतान जादूगर को ये तलवार चाहिए। जब वो लोग ये बातें कर रहे होते हैं तो वहां नदी से आवाज़ आती है कि हमें शैतान को मारने का तरीका डेडलाइन में ही पता चलेगा। दूसरी ओर हम देखते हैं कि वो दोनों चुड़ैल चलती हुई झोपड़ी के अंदर देखती हैं, जहां पर उन्हें कोई नजर नहीं आता, इसलिए गैलीना उस झोपड़ी को जलाने का आदेश देती है, लेकिन वहां पर एक चलती हुई झोपड़ी आकर उसको बचा लेती है। उधर इवान और फानिस को जो जंजीर मिलती है, जिनमें से फानिस आसानी से एक जंजीर को उठा लेता है, लेकिन इवान जंजीर नहीं उठा पाता। देखकर विच अपनी फलियां खाने लगती हैं और उसके अंदर बहुत ज़्यादा ताकत आ जाती है और दूसरी जंजीर को खींचकर पानी से बाहर निकालती है, जिसके बाद हमें पता चलता है कि वे लोग जिस पत्थर पर खड़े हैं, जस असल में वो एक वेल मछली है। इसके बाद वो वेल उन्हें लेकर उड़ने लगती है और डेडलाइन तक पहुंचा देती है। इधर इवान विच की फलियां निकाल कर खा लेता है, जिसकी वजह से उसके अंदर भी बहुत ज़्यादा ताकत आ जाती है। फिर सब लोग बोलने वाले पहाड़ के पास पहुंच जाते हैं। वो पहाड़ कहता है उसी को अंदर जाने देगा जो उसके तीन सवालों का जवाब देगा। फिर इवान उसे अपने जाल में फंसाकर ऐसे तीन सवाल पहले ही पूछवा लेता है, जिसके जवाब उसे पहले से ही पता थे। फिर पहाड़ उसे एक चमकदार पत्थर देकर अंदर जाने के लिए कहता है, जिसकी मदद से इवान किसी भी मरे हुए इंसान को जिंदा कर सकता था। अंदर जाने के बाद इवान को उसके फादर मिलते हैं और उन्हें देखकर वो बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो जाता है और पूछता है कि आप यहाँ कैसे पहुँचे। उसके फादर बताते हैं कि उसे उसी गलीना ने जान से मार दिया था और इसीलिए वो डेडलाइन यानी मुर्दों की दुनिया में आ गए हैं। इवान वो पत्थर अपने पिता को दे देता है, पर उसके पिता उस पत्थर को खुद ना लेते हुए कोश्चई को दे देते हैं, जिससे कोश्चई दोबारा जिंदा हो जाता है और बाहर आकर वे लोग खुशी के साथ अपने राज्य की ओर आने लगते हैं। रास्ते में उन्हें एक नदी मिलती है और इवान ज्यादा फलियों को खाकर उस पर एक पेड़ गिरा देता है और वे लोग उस ब्रिज के सहायता से नदी पार करने लगते हैं। फिर विच कोश्चई से उस जादूगर को मारने का तरीका पूछती है, लेकिन कोश्चई को कुछ भी याद नहीं आ रहा था, जिस पर विच उसके सिर पर मारती है और कोश्चई बताता है कि अगर उस पत्थर को तोड़ दिया जाए जिसके नीचे वो जादूगर दफन है तो वो मर जाएगा, लेकिन उस पत्थर को इवान की जादुई तलवार से ही तोड़ा जा सकता है। फिर इवान बताता है कि बार बार फ्यूचर में जाने की वजह से उस तलवार की पावर कम हो गई है। तो इस बात को सुनकर वलीसिया काफी ज्यादा नाराज हो जाती है। इवान उस तलवार से एक पेड़ को काटता है, लेकिन वो पेड़ नहीं काट पाता। परेशान होकर इवान उस तलवार को जमीन में डालता है। थोड़ी देर में जमीन में जाकर उसकी पावर वापस आ जाती है। फिर इवान फलियां खाकर उस तलवार को एक बड़े से पत्थर के अंदर छिपा देता है। अगले सीन में सब आराम करते हुए नजर आते हैं और फानिस पहरा देता है। अचानक से एक तीर आकर उसे लगता है। वो तीर वरवरा ने चलाया था। फिर इवान उस तलवार को लेने जाता है, लेकिन फलियां खत्म होने की वजह से वो उस पत्थर को नहीं उठा पाता। अब सबको पता चल जाता है कि इवान में आखिर इतनी ताकत कहाँ से आ रही थी। फिर मजबूरन उन सबको वहां से भागना पड़ता है। उधर वरवरा को वो तलवार मिल जाती है और वो उसे लेकर जाने लगती है, लेकिन वो उस तलवार को गलीना को नहीं देना चाहती, क्योंकि वो खुद अमर होना चाहती थी। आगे हम देखते हैं कि पत्थर गिरने की वजह से इवान और बाकी लोग अलग हो जाते हैं और सब इवान को वहां छोड़कर चले जाते हैं। फिर इवान उस जगह आता है जहां उस तलवार की मियान मिलती है। अगले सीन में हम देखते हैं कि गलीना वरवरा की तलवार नीचे गिरा देती है और उसे कहती है कि तुम्हें जादूगर को धोखा नहीं देना चाहिए, पर वरवरा उसकी कोई बात नहीं सुनती, इसलिए गलीना वरवरा को अपने कब्जे में कर लेती है। फिर आगे हमें वही मॉन्स्टर दिखाई देता है जिसे फानिस ले आया था। वो मॉन्स्टर उन चुड़ैल से बचने के लिए जंगल में आ गया था। फिर उसे वही जादुई तलवार मिलती है और उसे आगे उसे इवान मिलता है। फिर इवान उससे अपनी तलवार लेकर व्हाइट सिटी आ जाता है। उधर सारे सैनिक अब गलीना के कब्जे में थे, इसलिए इवान को उन सबसे लड़ना पड़ता है। उधर वलीसिया विच की दवा का इस्तेमाल करके फानिस को बिल्कुल ठीक कर देती है। फिर सब मिलकर इवान के साथ देते हैं और मॉन्स्टर सिर एक पत्थर के ऊपर चढ़कर बताता है कि वही पत्थर है जिसके जिसे काटकर जादूगर की मौत हो जाएगी। इवान उस पत्थर को काट देता है, लेकिन कोई फायदा नहीं निकलता। फिर इवान कोस्चई से उस पत्थर के बारे में पूछता है। इतनी ही देर में एक सैनिक कोस्चई के सिर को काट देता है। इवान उस कटे हुए सर से पत्थर के बारे में पूछने लगता है और कोस्चई की बॉडी एक तरफ इशारा करती है। फिर वो अपना सिर खुद ही जोड़ लेता है। तभी गलीना वहां आकर उन पर अटैक कर देती है। इस सब में कोश्चई का सिर एक बार फिर टकरा जाता है और उसे सब याद आ जाता है कि अगर उस पत्थर को तोड़ा गया तो वो जादूगर मरेगा नहीं बल्कि आजाद हो जाएगा। लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी। पत्थर टूटते ही वो जादूगर आजाद हो जाता है और इवान को मारने की कोशिश करता है। कोश्चई कहता है कि तुम्हारी दुश्मनी मुझसे है, लेकिन जादूगर सबको अपनी जादू में लपेटकर जमीन में दबाने लगता है। फिर इवान को अपने फादर का विजन मिलता है जो बताते हैं कि हमें जमीन से ही सारी शक्तियां मिलती हैं। फिर वो ऐसा ही करता है और उसे जमीन से शक्तियां मिलने लगती हैं। फिर वो जादूगर की टहनी को उखाड़ देता है। अब इवान को यकीन हो गया था कि उस पेड़ को भी शक्तियां जमीन से ही मिल रही हैं, इसलिए वो पेड़ की जड़ को उखाड़ देता है और उस पेड़ को अपने साथ फ्यूचर में ले जाता है और कहता है कि यहाँ तुम्हें मिट्टी नहीं मिलेगी, यहाँ सिर्फ सड़कें हैं। तभी वो जादूगर उस रोड को तोड़कर नीचे की मिट्टी से मिलने की कोशिश करता है, लेकिन नीचे कंक्रीट से बना बेसमेंट था और ज्यादा देर तक मिट्टी न मिलने की वजह से वो नष्ट हो जाता है। फिर पास्ट में सब लोग आजाद हो जाते हैं और इवान भी पास्ट में आ जाता है। फिर यहाँ इवान वलीसिया को प्रपोज करता है। अगले सीन में इवान फानिस और गार्ड्स जंगल की तरफ जाते हैं और उन्हें एक अंडे में से कुछ चलती हुई झोपड़ियां नजर आती हैं जो उस विच की बड़ी झोपड़ी के साथ भाग जाती हैं। और अब यहाँ मूवी का एंड हो जाता है। तो कैसा लगा आपको हमारी मूवी का ये पार्ट, हमें जरूर बताएं और लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।